Hello, welcome to my channel Bandana's Diary.
आज हम Aam ka Panna बना रहे हैं। गर्मियों में Aam ka Panna पीना बहुत अच्छा लगता है, यह प्राकृतिक ठंडक देता है। और आज हम Aam ka Panna पुदीने के साथ बना रहे हैं, तो इससे पुदीने से पने के प्राकृतिक गुण और बढ़ जाते हैं। तो चलिए पन्ना बनाना स्टार्ट करेंगे। Aam ka Panna बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं कच्चे आम हाफ के जी और फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ लिए मैंने एक कटोरा, काला नमक लिया है एक चम्मच और 250 ग्राम शक्कर लिया है। सबसे पहले आम को धो के साफ़ कर लेंगे और इसको छील लेंगे। हमें आम का छिलका निकाल लेना है, इसका ग्रीन पार्ट जो है वो हटा लेना है। आम थोड़ा पीले दिख रहे हैं लेकिन ये कच्चे आम हैं क्योंकि अभी आम का सीज़न हो चुका है तो इनका कलर अभी चेंज हो गया है, लेकिन ये कच्चे आम ही हैं। आम को छीलने के बाद हम आम का पल्प निकाल लेंगे। इस हमें आम की गुठली अलग करनी है और पूरा पल्प निकाल के ले लेना है। इस तरह से हम आम का पूरा पल्प निकाल लेंगे। अब हम लेंगे एक कुकर और कुकर में हम हमारे जो कटे हुए आम के पीस हैं वो सारे डाल देंगे और लेंगे water. यहाँ पे मैंने एक गिलास water लिया है। हमें इतना water लेना है जिसमें हमारे जो आम के पीस हैं वो अच्छे से पक जाएं। गैस ऑन करेंगे और आम के पीस को अच्छे से पकने तक दो या तीन विसल आने तक पका लेंगे। हमें आम को पूरी तरह से सॉफ्ट होने तक पकाना है, तो मैंने यहाँ पे दो विसल तक पकाया है। और अब जब ठंडा हो गया है तो मैं खोल के देखूंगी, चेक करूंगी कि अच्छे से पक गया है क्या। तो देखिए ऑलमोस्ट पक गया है, पूरा मैश हो गया है। कुछ पीस जो बाकी हैं उन्हें मैं चेक करूंगी। तो देखिए पूरी तरह से सॉफ्ट हो गया है। तो अभी इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे ग्राइंड कर देंगे। तो ठंडा होने के बाद मैंने लिया है यहाँ पे मिक्सर जार। मिक्सर जार में जो हमारी आम की प्यूरी है उसे हम डाल देंगे। हमें इसे ग्राइंड करना है और इसमें मैं ऐड करूँगी शक्कर जो मैंने लिया था 250 ग्राम, और ये फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ इन्हें भी मैंने धो के साफ़ कर लिया था। पुदीने की पत्तियाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और काला नमक एक चम्मच मैंने लिया है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये जो सारी सामग्री हमने ली है इसे हमें ग्राइंड करना है, इसका पतला पेस्ट बनाना है। तो ग्राइंड हो रहा है, इसमें पुदीने की पत्तियाँ अच्छे से क्रश हो जाएंगी। तो देखिए हमारा अच्छे से पेस्ट रेडी हो गया है। अब हम इसे छान लेंगे, एक छन्नी लेंगे ताकि जो भी आम के रेसे रह गए होंगे वो अच्छे से छन जाएंगे। और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन ग्लास water और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि छानने में आसानी होगी, आसानी से छन जाएगा। अब छन्नी में मैं इसे छान लूँगी तो कुछ आम के रेसे रह ही जाते हैं तो वो रेसे छन जाएंगे और कुछ अगर पुदीने के पीस बचे हैं तो वो भी छन जाएंगे। तो हम इसे अच्छे से छान लेंगे।
आज हमने पुदीना डाल के Aam ka Panna बनाया है। पुदीने से बहुत अच्छा फ्लेवर और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको पुदीने का फ्लेवर और टेस्ट पसंद है तो आप पुदीने की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा सकते हैं। तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप पुदीने की पत्तियाँ कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो इस तरह से देखिए जो आम के बचे हुए रेसे या पुदीने के बड़े पीस थे वो अलग हो गए हैं और देखिए हमारा पन्ना रेडी है। अभी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें water ऐड कर सकते हैं, आपको कितना मीठा पसंद है। और अगर आप चाहें तो और काला नमक भी ऐड कर सकते हैं। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें water एडजस्ट कर लीजिए और sugar और काला नमक भी एडजस्ट कर लीजिए। Aam ka Panna गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है। कच्चे आम में Vitamin C भरपूर मात्रा में पाया जाता है, तो इससे इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी अच्छी हो जाती है। इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप आम के पन्ने को बना के फ्रिज में तीन से चार दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो देखिए हमारा Aam ka Panna रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसको ऊपर से पुदीने की पत्तियों से या फिर कच्चे आम के पीस लगा के गार्निश कर सकते हैं। आप भी पुदीना वाला Aam ka Panna ज़रूर बनाइए और सर्व करिए। Thank you.